दोस्तों, थंबनेल देखकर कि आपको अंदाज़ा लग चुका होगा कि आज के इस वीडियो में हम आपके साथ एक कंपैरिजन वीडियो शेयर करने वाले हैं, जहां पर हम कंपेयर करने वाले हैं Tata Punch के Accomplished मॉडल को Dazzle Pack के साथ में, और आपको बताएंगे इन दोनों ही वेरिएंट्स के बीच में आपको कितने प्राइस और फीचर का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो डिटेल कंपैरिजन के लिए इस वीडियो के अंत तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Vahan Official को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं सबसे पहले दोनों के प्राइजेस के साथ। तो Tata Punch का जो Accomplished मॉडल है ये आपको seven lakh sixty four thousand nine hundred rupees के एक्स शोरूम कॉस्ट पर मिलता है, जबकि Dazzle Pack के लिए आपको करीब eight lakh two thousand nine hundred rupees ex showroom cost pay करना होता है। डिफरेंस की अगर हम बात करते हैं तो एक्स शोरूम कॉस्ट के ऊपर आपको करीब इन दोनों ही मॉडल्स के बीच में थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ का जो डिफरेंस है वो देखने को मिल जाता है। और इस थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ के डिफरेंस में आपको फीचर के टोटल चार डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। तो फीचर डिफरेंसेस की अगर हम बात करें तो सबसे पहला डिफरेंस आता है दोनों के व्हील्स के बीच। Accomplished मॉडल के अंदर अगर आप जाते हो तो वहाँ पे आपको 15 इंच के प्रोफाइल के साथ, यानी कि 15 इंच के प्रोफाइल के साथ हाइपर स्टाइल वाले स्टील लिम्स दिए जाते हैं, जो कि दिखने में कहीं ना कहीं आपको एलोएस का व्हील फील देने वाले हैं, लेकिन एक्चुअल में ये स्टील लिम्स ही होते हैं। लेकिन अगर आप जाते हैं Dazzle Pack की तरफ तो यहाँ पे आपको 16 इंच के प्रोफाइल के साथ diamond cut alloy wheels offer किए जाते हैं, जो कि सेम टॉप मॉडल वाले ही आपको मिलते हैं। दूसरा डिफरेंस आता है इसकी डीआरएल्स का। तो Dazzle Pack के अंदर अगर आप जाते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको एलईडी डीआरएल्स जो है वो ऑफर करी जाती हैं, लेकिन Accomplished मॉडल के अंदर आपको जो डीआरएल्स हैं वो नहीं मिलती। डीआरएल्स की जगह पे आपको जो है एक पार्किंग बल्ब जो है वो दिया जाता है। तीसरा डिफरेंस आता है दोनों के हेडलैम्प्स के बीच में। तो अगर आप Dazzle Pack परचेज करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर टाइप जो इसके हेडलैम्प्स हैं हेलोजन वाले वो ऑफर किए जाते हैं, जबकि Accomplished मॉडल के अंदर अगर आप जाते हो तो यहाँ पे आपको जो हेडलैम्प्स मिलते हैं वो रिफ्लेक्टर बेस ही दिए गए हैं। यानी कि अगर आपको टॉप मॉडल वाली हेडलाइट चाहिए तो आप Dazzle Pack को परचेज कर सकते हैं। और आखिरी और चौथा डिफरेंस आता है इसके ए पिलर का। अगर आप Dazzle Pack देखते हैं तो यहाँ पे आपको जो ए पिलर वाला पार्ट है इसके ऊपर आपको ब्लैक आउट टेपिंग जो है वो देखने को मिल जाती है, जबकि Accomplished मॉडल के अंदर आपको ये ब्लैक आउट ट्रीटमेंट जो है वो ए पिलर के ऊपर नहीं मिलता। मात्र ये चार डिफरेंस है जिसके लिए कंपनी आपसे थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ जो है वो चार्ज करती है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी ठीक है। अगर आपको अपनी कार के अंदर एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, प्रोजेक्टर वाले हेडलाइट मिल जाते हैं, तो thirty eight thousand rupees extra pay करना आपके लिए कोई ज़्यादा महंगा नहीं लगता। बाकी आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इन्फॉर्मेटिव लगा हो लाइक करें, चैनल पसंद आया सब्सक्राइब करें। Thanks for watching Vahan Official.